नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। दोस्तों ये बहुत ही सीरियस मुद्दे पर मैं ये वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि आप छात्रों के काफ़ी कमेंट आ रहे हैं, कुछ छात्रों के कमेंट आ रहे हैं कि सर पर्चा आउट हो चुका है और उन्होंने मुझे मेल भी किया है और साथ ही साथ मेरे फेसबुक पेज पर भी कुछ स्टूडेंट ने उसकी क्लिप भेजी है। हालांकि मैं वो क्लिप आप लोग को अपने चैनल पर नहीं दिखा सकता हूँ, कुछ मजबूरियाँ हैं, आप समझ रहे होंगे। लेकिन अगर वो पेपर वही है और आपको लग रहा है कि आपने जो पेपर दिया था वो पेपर लीक हुआ है, तो ये बातें आप सोशल मीडिया पे जो कर रहे हैं वो ठीक है। और इसके साथ ही साथ मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा, सलाह दूंगा कि देखिए ये आपके फ्यूचर का सवाल है, क्योंकि दिन रात आप मेहनत करके पढ़ाई करते हैं और उसके बाद कहीं ना कहीं ऐसा मैटर आता है कि पर्चा लीक हो गया, पैसे देकर पेपर को ख़रीदा गया, तो जो भी प्रूफ है, देखिए होता क्या है संवैधानिक व्यवस्था में क्या होता है, आप अपनी बातें अराजकता फैलाकर नहीं कर सकते, उसका एक सिस्टम बना हुआ है। आप यहाँ कमेंट कर रहे हैं, मैं भी उसको देख रहा हूँ, ठीक है, मैंने भी स्टूडेंट को रिप्लाई किया है कि आप कोर्ट के माध्यम से देखिए जो भी प्रूफ है, आजकल ये हो गया जिस प्रकार से दोस्तों आप लोगों ने देखा कि यूपी पुलिस कांस्टेबल की जो परीक्षा हुई थी उसमें छात्रों ने संघर्ष किया कि कोर्ट के माध्यम से उन्होंने अपनी बात रखी कि जज साहब देखिए पहली पाली और द्वितीय पाली में काफ़ी क्वेश्चन सेम थे, पहली पाली में जो क्वेश्चन आए थे वही द्वितीय पाली में आए थे, तो इस आधार पर उन्होंने अपनी लड़ाई लड़ी और कोर्ट के माध्यम से ये फिर आर्डर हुआ, फिर सारी चीज़ें हुई कि यूपी पुलिस भर्ती बोर्ड ने द्वितीय पाली की परीक्षा को रद्द कर से फिर से ऑर्गेनाइज कराया। तो देखिए एक सिस्टमेटिक वे होता है, सिस्टमेटिक वे से अगर आप जाएंगे तो वहाँ पर आपकी बातें मानी जाएंगी और ऐसे कमेंट करेंगे सोशल मीडिया में तो कहीं कोई सरकार सुनने वाली नहीं है। और इसी प्रकार से आप यूपी टेट की भी बात ले सकते हैं, जहां पर आंसर की आई है जिसमें से कई छात्र दो नंबर चार नंबर से बाहर हो गए थे। देखिए लड़ाई लड़ी उन्होंने, फाइनल आया आंसर की, अब वो योग्य हैं अपने शिक्षक भर्ती में अप्लाई करने के लिए। के तहत आप संवैधानिक दायरे में जाकर आप कोर्ट के माध्यम से अगर आप ये अपनी बात रखेंगे कि माननीय जज साहब देखिए हमारे साथ अन्याय हुआ है, ये देखिए ये प्रूफ है, ये सोशल मीडिया पर है, ये सारी ये जो भी प्रूफ है, आप छात्र जो जिनको ये लग रहा है और जो बातें सच्ची लग रही हैं तो ये आप एक प्रोसीजर के थ्रू कोर्ट के माध्यम से अपनी बात रख सकते हैं। और वहाँ पर ये बातें अगर प्रूफ होती हैं तो हंड्रेड परसेंट अगर कोर्ट ये मान लेता है कि कहीं ना कहीं खामियां हुई हैं, कहीं ना कहीं गड़बड़ी हुई है, तो हंड्रेड परसेंट आपके साथ कोर्ट न्याय करेगा। तो मेरा ये वीडियो बनाने का यही उद्देश्य है कि आप छात्र कमेंट कर रहे हैं सर पेपर लीक हो चुका है, तो बस यही है कि आप प्रूफ ले जाइए और किसी अच्छे वकील को सजेस्ट करिए कि वो आपकी बातें वहाँ तक रखे, आप एडवाइस ले सकते हैं। देखिए सभी को अधिकार है, आपका ठीक है, तो सारी प्रोसीजर बनी है। तो बस एक छोटा सा वीडियो है, मैं इन्फॉर्मेशन आप लोग को देना चाह रहा था। तो दोस्तों अब इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। जो भी अपडेट होगी आप वीडियो में ज़रूर कमेंट करिएगा कि आपके परीक्षा हॉल में क्या हुआ था और क्या। हालांकि परीक्षा हॉल की बात तो प्रूफ आप नहीं कर सकते हैं कि इन्विजिलेटर ने क्या किया, कैसे किया, लेकिन जो सोशल मीडिया पे फ़ोटोज़ वायरल हुई है उसको मैंने भी देखा है और कहीं ना कहीं ये लग रहा है कि अब क्या कह सकते हैं कि कहाँ सिस्टम में गड़बड़ी है, कैसे गड़बड़ी है। लेकिन आ, ये आपकी लड़ाई है, आप इसको लड़ेंगे, आप वहाँ पर याची बनेंगे, आप करेंगे और जहाँ तक होगा, जहाँ तक समर्थन होगा, जो हम लोगों की बातें हैं सोशल मीडिया के माध्यम से, अगर आप प्रूफ देंगे, कोर्ट के माध्यम से करेंगे, तो हम भी आ, अपने आप सबकी बातें सोशल मीडिया के माध्यम से सरकार के पास पहुंचाने का ज़रूर काम करेंगे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जो भी कमेंट हो आप लोग को हो, प्रूफ हो, जो भी चीज़ें आप कमेंट करिए इस वीडियो के नीचे, अपनी राय भी ज़रूर दीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।